चलिए आज बात करते हैं DIVINE CONNECTION की। DIVINE CONNECTION हमेशा से एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट रहा है। जब हम रेकी सीखने जाते हैं तो भी, जब हम प्राणिक हीलिंग की बात करें तो भी, आकाशिक रिकॉर्ड रीडिंग की बात करें तो भी, कुछ भी करें, हमारी डिवाइन चैनलिंग की, DIVINE CONNECTION की बहुत ज़्यादा बात होती है। तो समझे कि DIVINE CONNECTION एक्चुअली है क्या। DIVINE CONNECTION का अर्थ ये है कि हम किसी भी प्रकार से ईश्वरीय तत्व से या उसकी ऊर्जा से हम हमेशा जुड़े हुए हैं। ध्यान करने से, ईश्वर का स्मरण करने से, पूजा पाठ करने से ये हो जाता है। लेकिन इम्पॉर्टेंट ये है कि इस चैनल को बनाए रखने के लिए बहुत ज़रूरी बात है, हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए, हमें सच बोलना चाहिए। जिस भी एक ईश्वर को हम माने, उस ईश्वर में हमारा दृढ़ विश्वास होना चाहिए जो कभी भी ना टूटे। इट डज नॉट मैटर कि वो कौन है, राम, कृष्ण, शिव, कोई भी हो सकते हैं, लेकिन उनमें एक दृढ़ और पूर्ण विश्वास। लेकिन साथ ही ये याद रखें कि अगर आपकी आस्था शिव में है तो आपको कोई अधिकार नहीं बनता कि आप नारायण के उपासकों के बारे में बुरा बोलें या बुरा सोचें। पूरी आस्था के साथ दूसरों की आस्था का भी सम्मान करें। अगली बात, आप अपने निर्णय पे बहुत ही स्ट्रांग बनकर, यानी कि पूरी क्षमता के साथ डटे रहें। आस्था अगर होती है तो हम ये चीज़ अपने आप फॉलो करते हैं, किसी के बताने की ज़रूरत नहीं होती। अपने मन को मजबूत रखें। जितना हमारा अनाहत चक्र मजबूत होगा, शक्तिशाली होगा, हमारा DIVINE CONNECTION उतना ही अच्छा बनेगा, क्योंकि हम खुले दिल से दूसरों को दुआ देना जानते हैं। जब हम किसी ज़रूरतमंद को दान देते हैं, उसकी सेवा सहायता करते हैं, तो भी हमारा DIVINE CONNECTION बन जाता है। जब किसी जीव जंतु के साथ हम अच्छा व्यवहार करते हैं तो भी हमारा DIVINE CONNECTION बन जाता है। लेकिन जब हम किसी जानवर को पत्थर मारते हैं, किसी बुज़ुर्ग को धक्का देते हैं या उसे बताते हैं कि अब तुम बूढ़े हो गए हो, तुम्हारे लिए समाज में कोई जगह नहीं है, तो उन लोगों का DIVINE CONNECTION बहुत कमज़ोर हो जाता है। बहुत सारे लोग जो रिश्वत लेते हैं, बेईमानी करते हैं, उन लोगों का DIVINE CONNECTION भी बहुत कमज़ोर हो जाता है। और एक समय ऐसा आता है कि उनका जो डिवाइन चैनलिंग है वो डिवाइन से ना होकर डेविल से हो जाती है और फिर धीरे-धीरे ऐसे लोग बीमार होते हैं और ड्रेन होना शुरू हो जाते हैं। जनरली इन लोगों की टांगों में दर्द रहता है क्योंकि मदर अर्थ से इन्हें सपोर्ट मिलना बंद हो जाता है। गंभीर बीमारियां भी ऐसे लोगों में देखी जा सकती हैं। तो ये अपने आप में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है कि हम अपने चरित्र को दृढ़ रखें। दुष्चरित्र लोग जिनका मन कहीं भी दौड़ जाए, उन लोगों के लिए भी DIVINE CONNECTION बनाए रखना बहुत मुश्किल होता है। DIVINE CONNECTION हमारा दिव्यता से निरंतर एक संपर्क बना रहना, यानी कि परमात्मा की ऊर्जा से हम निरंतर जुड़े हुए हैं। और परमात्मा की ऊर्जा से जुड़ने के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण ये है कि परमात्मा जैसे अच्छे अच्छे कार्य करें। भूखे को भोजन दें, प्यासे को पानी दें, और कुछ भी नहीं किसी के लिए कर सकते तो कम से कम उसे बुरा ना बोलें, उसके साथ बुरा बर्ताव ना करें। जब आप किसी से पैसे लेते हैं और वो बुरे वक्त में आपके काम आ जाता है तो उसके पैसे सही समय पर लौटा दें, क्योंकि अगर आप किसी और का पैसा रोकते हैं या ऐसा व्यक्ति जिसने आपके बुरे वक्त में सहायता की हो उसके साथ आप बुरा बर्ताव करते हैं किसी भी तरह से, तो आप निश्चय रखें आपका बुरा वक्त खड़ा ही है दरवाजे पर, और इस बार आपकी मदद के लिए शायद कोई नहीं आएगा। आज के जो सुख हैं वो हमारे पिछले संचित कर्मों का परिणाम है, लेकिन ये सुख बने रहें इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम आज भी अच्छे अच्छे काम करते रहें। इसीलिए जब मैं रेकी में आई तो मेरे टीचर्स ने यही कहा कि तुम अपना रास्ता सीधा रखना, रेकी के पाँचों प्रिंसिपल्स का फॉलो करना, सब अच्छा अच्छा होगा, बाकी सब रेकी देख लेगी। रेकी भी क्या है, ये भी तो दिव्य ऊर्जा ही है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि हर रेकी मास्टर दिव्य हो और उसके कृत्य ऐसे हों कि जो दिव्यता का आह्वान करते हों। सत्कर्म ही मार्ग है कि हम ईश्वर से जुड़े रहें। जो निरंतर मन में ध्यान करते रहते हैं ईश्वर का और उसके मार्गदर्शन में चलते हैं, उसकी शिक्षाओं में चलते हैं, वो लोग सदा सन्मार्गी होते हैं। उनका DIVINE CONNECTION बहुत स्ट्रांग होता है और जनरली वो कर्म मुक्ति के रास्ते पर होते हैं। मैंने बहुत सारे लोग देखे हैं जो भगवान कृष्ण की लड्डू गोपाल मूर्त को उठाकर घूमते रहते हैं। अच्छी बात है, ये उनकी आस्था है, लेकिन उससे भी कहीं ज़्यादा ज़रूरी ये है कि वो भगवान श्री कृष्ण की दी हुई शिक्षाओं को अपने जीवन में उतारें। झूठ, बेईमानी, धोखेबाजी, फरेब, दूसरों के साथ धोखा करना, इन आदतों से बचें, क्योंकि ये सब करने वाले कौरवों का साथ भी भगवान श्री कृष्ण ने नहीं दिया था। देखा ना किस प्रकार उन्होंने दुर्योधन की बुद्धि भ्रमित की और नारायणी सेना उस तरफ कर दी और खुद अर्जुन के साथ चले गए। इसलिए ध्यान रखें कि विचार, शिक्षा उसका पालन करें, दूसरों के साथ बुरा बर्ताव ना करें, व्यर्थ किसी की बदुआ ना लें।
वैसे तो शुक्र के प्रभाव में और उसके समय काल में लोगों को बहुत लाभ होते हैं, लेकिन वो लोग जो किसी भी प्रकार से स्त्री शक्ति को दुख पहुंचाते हैं, खासकर जिनकी बेटियाँ उनके लिए दुआ नहीं करती हैं, प्रार्थना नहीं करती हैं, या जिनको की बेटियाँ माता पिता के बुरे व्यवहार की वजह से दुखी हैं, उन लोगों को शुक्र फल देना बंद कर देता है और ऐसे लोगों का DIVINE CONNECTION ख़त्म हो जाता है, परमात्मा की ऊर्जा से संपर्क ख़त्म हो जाता है। तो इसलिए यह बहुत ज़रूरी है कि हम सतमार्ग पर चलें। ओम का ध्यान करें, ओम का जाप करें। आप मेरे पिछले वीडियोस में देख सकते हैं कि मैंने सोहम चैंटिंग की एक विधि बताई है कि सोहम का जाप हम कैसे करें। जब हम वो करते हैं तो उससे भी अपने आप हमारे अंदर वो आत्मबल आता है कि हम सत्य और निष्ठा के मार्ग पर चलने लगते हैं। ओम की भी चैंटिंग होती है, ओम का भी जाप किया जाता है। श्वास भरकर श्वास श्वास को छोड़ते हुए ओम कहते हैं लंबे स्वर में, तो वो भी एक बहुत अच्छा माध्यम है। जो आपको पसंद आए वो करें, लेकिन जो भी करें श्रद्धा से करें और श्रद्धा ऐसी हो कि हिमालय से भी बलवान हो। जैसी माता पार्वती की श्रद्धा थी, इसीलिए वो हिमालय पुत्री यानी कि पर्वतराज हिमालय की पुत्री पार्वती कहलाई। आशा है मेरे इस वीडियो से आपको मदद मिली होगी। Thank you very much. Ritu Kaushal.